नमस्कार, मैं शिवानी Bihari news में आप सभी का स्वागत करती हूं और आज हम लोग बात करेंगे किशमिश के बारे में। तो आपको बता दूं कि किशमिश खाने में जितना मीठा लगता है उतना सेहत के लिए भी गुणकारी है। यह ऊर्जा का बहुत बड़ा स्रोत है। इसे खाने से तुरंत ताकत मिलती है। ज़्यादातर लोग किशमिश को ऐसे ही खाते हैं, लेकिन भीगे हुए किशमिश खाना सेहत के लिए ज़्यादा फायदेमंद होगा। हेल्थ एक्सपर्ट की माने तो किशमिश को भिगोकर खाना चाहिए, क्योंकि इसमें एंटीऑक्सीडेंट और न्यूट्रिएंट्स की मात्रा बढ़ जाती है। किशमिश को रात भर पानी में भिगोकर सुबह खाली पेट खाएं, इससे आप बीमारियों से भी बचे रहेंगे और यह आपको दिन भर एनर्जेटिक फील कराएगा। साथ ही किशमिश में पर्याप्त मात्रा में विटामिन बी कॉम्प्लेक्स पाया जाता है, जिससे खून की कमी नहीं होती। आप में अगर खून की कमी है तो आप सात से दस किशमिश का सेवन रोजाना कर सकते हैं। साथ ही खून में आयरन की कमी को पूरा करने और हड्डियों को मजबूत करने के लिए भी किशमिश बेहद फायदेमंद है। किशमिश कब्ज में राहत देती है। किशमिश का नियमित सेवन करने से कब्ज में फ़ायदा मिलता है। अगर कब्ज के साथ साथ एसिडिटी से भी परेशान है तो रोज किशमिश को पानी में भिगोकर इसका सेवन करें। रात को किशमिश को अच्छे से साफ करके आठ से दस किशमिश को पानी में भिगो दे। सुबह खाली पेट से पानी को पी ले। किशमिश खाने से हृदय की दुर्बलता भी दूर होती है। किशमिश आंखों की रोशनी को भी बढ़ाता है। इस हाई ब्लड प्रेशर के लेवल को मैनेज करने के प्राथमिक स्रोत में से एक है। इसलिए रोजाना सुबह किशमिश का सेवन ब्लड प्रेशर को हेल्दी रख सकता है, क्योंकि किशमिश में potassium और सोडियम की मात्रा काफ़ी होती है। किशमिश में मौजूद पोषक तत्व लीवर को भी हेल्दी रखने में मददगार होते हैं। इसमें कई मिनरल्स और विटामिन्स होते हैं जो शरीर में पाए जाने वाले टॉक्सिक पदार्थ को बाहर निकालने का काम करते हैं। इससे लीवर का बोझ कम होता है और किशमिश के सेवन से लीवर की वर्किंग पावर भी बेहतर होती है। इसके साथ ही किशमिश खाने के कुछ नुकसान भी हैं जिन्हें भी आप जरूर जानें। अधिक मात्रा में किशमिश खाने से सांस संबंधी शिकायत हो सकती है। ऐसे में किशमिश का सेवन सीमित मात्रा में ही करें। किशमिश का ज़्यादा सेवन करने से डायरिया, उल्टी, बुखार और गैस जैसी समस्या हो सकती है। किशमिश अधिक मात्रा में खाने से आपका वजन बढ़ सकता है। जो लोग वजन घटाने की कोशिश कर रहे हैं उन्हें किशमिश नहीं खाना चाहिए। टाइप टू डायबिटीज के रोगियों को किशमिश नहीं खानी चाहिए। किशमिश में अधिक मात्रा में ट्राइग्लिसराइड्स पाया जाता है। ऐसे में heart disease, fatty liver, liver cancer होने का खतरा इससे और बढ़ सकता है। आज के लिए बस इतना ही। फिर मिलेंगे नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।